डियागनाईज कीजिए वाशिंग मिशीन एलजी फ्रेंट लोड में दस स्टेप में सिर्फ आपका पांच मिनिट लगेगा अगर आप एक्सपर्ट बनते हैं तो चांस क्यों लेंगे बन जाएए मिशीन का हर स्पेर पार्ट चेक करेंगे पूरी देखिये वीडियो सबसे पहले तो ऑन कर लीजे वाशिंग मिशीन को जैसे रेगलर करते हैं और ओर पूट को वेट कीजिए इस प्रोसेस को एम्टी रण करना पर दोस्तों हर मॉडल चेक कीजिए लजी का सेम प्रोसीजर आल्मोस्ट आपको पूरा रण करके दिखाएंगे और पूरा स्पेर प सबसे पहले फस्प्रोसेस के लिए अप प्ले करेंगे तो फस्प्रोसेस ऑन होगा और धीमी घती से मिशीन घूमेगा दूसरा चोईस अब जैसे ही प्ले करेंगे तो आर्पीम ले लेगा अगर पानी है तो वेट करना पड़ेगा जीरो से आपको एक्जाक्ली चलेगा चलता ही रहेगा 400 आर्पीम पे जाएगा फिर भी चलता रहेगा 500 पे जाएगा फिर भी चलता रहेगा 600 पे जाके रुख जाएगा तो थर्ड टाइम अप्ले करने के बाद आपको आर्पीम और आगे जाएगा और आगे जाता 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 एकदम हाई स्पीड तो आपको हिंट मिल रहेगा कैसे मोटर के आर्पिम इस टेस्ट मोड में चक करेंगे गई एक बात का दियान रखिए अगर आर्पिम नहीं चल रहा है तो ड्रेन मोटर भी फॉल्ट हो सकता है पानी निकलने के बाद ही आर्पिम हाई में चलेगा दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेख्ट एप फिर से जैसे ही आप प्ले करेंगे तो जैसे ही हमारा वाल्ल चक करने का आपको यहक्विकर करने के लिए और एकष्ञ पर प्ले ह्करना पड़ेगा जैसे के प्रिवाश तो ठीक है अभी प्ले करके देखेने में वाश कैसा है जैसे ही मेन वाश करेंगे पानी प्रिवाश में रुक के एकदम मेन मेन वाश में आना शुरू हो जाएगा मेन वाश में ख्याल रखे गई अगर एक वाल खराब है तो प्रिवाश में आएगा अगर मेन वाल में खराब है तो भी पानी आएगा दो बार प्रेस करने से पानी आता ही रहेगा एक बात दियान में रखिए 255 से टाइमिंग शुरू हो के 229 तक रगिलरली पानी भरेगा जैसे जैसे पानी भर रहा है आपको दो चीज का ख्याल रखना पड़ेगा अगर वाल खराब है तो पानी नहीं भरेगा और कभी-कभी आई एरर आता है और अगर पा कम टाइम भी कम हो रहा है तो प्रेशर सेंसर भी ठीक है और प्रेशर सेंसर का पाइप भी ठीक है और इनलेट वाल भी ठीक है यह बात का ख्याल रखिए प्रेशर सेंसर का एरर पी आता है इनलेट वाल का एरर आई आता है तो दिहान में रखिए और जैसे ही वह 229 आएगा पानी भरा रहेगा और आप देख सकते हैं डिस्प्ले में 230 हम वेट करें 229 का जैसे ही 229 आएगा में वाश में जो पानी आथा सा कट आफ हो जाएगा देख सकते आप क्लियर से और 229 में जाके मिशीन रुख जाएगा तो उसका नेक्स टेप में बढ़ेंगे 28 आजाएगा और जैसे याँ प्रेस करेंगे पानी निकलना शुरू हो जाएगा 28 में आने से आने के बाद वो जो प्रोसेस है वो प्रोसेस हीटर में था तो 230 जैसे 255 तक जाके रुख जाएगा एक बात का दिहान इदा रखना है पूरा साइकल जितना भी स्पेर पार्ट है आप सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट में चेक कर सकते हैं जैसे के अपने देखा 225 आ गया और मैटर क्लोज पूरे पार्ट चेक हो गए मिशीन परफेक क्या तक रखना है अब्दाटब कर दिया थाएगा।